नमस्कार दोस्तों कैफियोरण जो मैं आप सभी का स्वागत है आज हम बनाएंगे ब्रेट पकोड़ा बहुत ही स्वादिश्ट तो आज ये देख लेते हैं ब्रेट से बहुत ही अच्छा नास्ता ये पांच बड़ा आलू लेके इसको बॉयल कर लिये हैं और इसको छील के कदू कस कर लिये हैं एक प्याज बारी कटा हुआ एक सिम्ला मिर्च बारी कटा हुआ हड़ा धनिया अम्चुर पाउडर चाट मसाला हरी मिर्च अधरक कदू कस कर लिये हैं आधी छोटी चमल से भी कम गड़ मसाला पाउडर जीरा पाउडर हल्दी पाउडर लाल मिर्च का पाउडर धनिया पाउडर और नमग अपने स्वाद के नुशाद के लिए चाहिए हमें वेशन इस पर हम थोड़ा सा नमक आजों और लाल मिर्च डाल दें तो अब हम चलते हैं बनाना सुरू करते हैं तो इच Почему जोटेल है करा ङता आषन जोडंत आए फूरा हैं तो नाथ reader तक करते हैं पूर्ऐ ही कुकत कर दढ़ा के पाईय याज जाल जाज़क ही राज जाल जाज़क ही सिंदा मिल्च पोड़ी नेक प्राइ हो नेटे हैं प्राइ हो या बिस्में हूँ प्लाइ डाल देते हैं बहुंग लाल मिल्च प्रफ़ता के लुड़ है नहां आपके लुड़ सी नहां आपके लुड़ कोछ़ के लुड़ है छोंक एाया है बाया है यहागा झाल, यहागाओ कर आड़ेदे नंगा कर दोने वादे लोकार गगा है लोगा है, बुटरे dauert तर दोने लोगे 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 अलो अच्छे से प्राइब हो गया है, हम चूर पाउडर डाल देते हैं, गरम मसाला, जीरा पाउडर, चाट मसाला पाउडर, भीन, झालो बड़िगों करें पालो जाँ झालो लोड़िगाया है कर देते हैं मसाला को ठंडा होने देते हैं तो यह बेशन है इसको हम थोड़ा थोड़ा पानी दे कि इसका बैटर तयार कर लेते हैं पानी देंगेर के अथे नहीं कर देटें अवड़ा थोड़ा नहीं सब्सक्राइब करें दोड़ा तो यह दोड़ा पानी कि देंगे आप्ताना स्वेजिड़ा वरे ते नगड़ा एफ एफ फसी हों, तो हुआ है ऐसा है पुआणे लिए ट्लड़ादे रहादे, ट्लड़ा टो भी टूँ़ादे गिए तो लिए टूब के पाम क्टादे पिए में झालावा दो अबगद हम भादिते अापटेसिते लिए ज़ल तियार हो गया है इसको हम साइड में रखते हैं और ये ब्रेड लिए हैं दो ब्रेड है दोनों पर हम अलग-अलग सौस लगाएंगे पहले देखिए ऍ chamberला को आड़ा है देखिए पर दिंव के अ अग घकले के बाएंगे आड को इस पर लगा दिये हैं एक पर देखिए ग्रीन सॉस लगाएं एक है और इस पर हम रिट सॉस लगाते हैं लगा दिये दोनों पर अलो का मसाला है थोड़ा थोड़ा हम मसाला इस पर लगा देते हैं कि इसको पर लगाते हैं पूरे में हुआ है इस तरीके सिह दोनों पर मसाला इस पर मशाला लगा दिया अलूक कि ढ़ब इस ब्रेट को इस पर इस तरी के से अ। दवा देते हैं, इस तरीके से, अब चलते हैं, तबाकी और पर, एक बर्तन चड़ाएं, इस पर है, बटर डाल देते हैं, और इस ब्रेट के ऊपर तरी हम बटर लगा देते हैं, यह घोल जो बनाएं हैं, इसमें हम इस तरीके से बटर को डुबा देंगे, इस तरीके से हम बटर डुबा के, ब्रेट को इस पर रखें, फिर दूसरा ब्रेट में भी इसी तरीके से लगा लेते हैं, और इसको पकने देते हैं, आच में पकेगा, इस परख लगता है हो गया है, इसको हम इधर पलट दे दो हम, इस तरीके से, इसको हम पलट दिया है, दूसरे ब्रेट में भी हम इसी तरीके से लगा के, उसका भी बना लेते हैं मसाला, एक ब्रेट दूसरा दे लिए हैं, एक ब्रेट बना के निकाल लिए हैं, कितना जल्दी बन जाता है, ये ब्राउन ब्रेट है, इसी लिए ब्राउनीस लग रहा है, आप फाइट ब्रेट का भी बना सकते हैं, लेके ब्राउन ब्रेट का हम बनाए हैं, एक और बना के निकाल हो गया है देखिए सौस भी इसके अंदर है यह कितना सोफ्ट बना है और कितना ही जटपट बनके तियार हो जाता है आप सौस के साथ खाईए तो अगर आपको मेरा यह नास्ता वीडियो पसंद आया है तो आप अपने घर में जरूर अपने बच्चों को बना के दें सामका न लाइक करें और कमेंट करना ना भूलें फिर मैं अगले बेंजन के साथ मिलूंगी धन्यवाद